सबस्क्राइब करें इस लिए गया डाउन काफी जाधा यहां पर इसको टुछ के लिए उपर इस लेवल को टच करने के लिए जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बता है अगर हुआ तो पास में जब होता है अब इसलिए अगर बहुत ज़ादा होता है तो फिर मतलब बहुत ज़ादा मार्केट को पैसा लगाना पड़ेगा तब जाके उपर जाएगा ठीक है यह वाली बात होती है तो इस वजह से चुकि बैंक निफ्टी में इतना ज़ादा गैप डाउन के मुकाबले इस लिए पॉसिबिल्टी लग ज़ी थी कि उपर जूने के लिए सकता है क्योंकि नीचे तो देखे असल ही ने लिए इसमें मैंने चुने में ड्रेड डी इन एंप यह वाली ट्रेड ली धी यह पुट्की ट्रेड ली ती यह वाली ब्लाक कर देते हैं यह दे देखें आप अगर मेरा स्क्रीन शॉट देखना चाहते हैं तो टेलीगनाम पर चाहके चब आउट कर सकते हैं वैसे मैं आपको दिखा देती हूं यहां मुझे लॉस काटना पढ़ गया था उसके बाद मैंने यह वाली मुमेंट पक्डि थी आज भी बिल्कुल यही चीज सी यही सेनारियो था सेम बिल्कुल मार्केट ने रिपीट किया बस बात यह है कि इंडेक्स अलग था देखें निफ्टी में मैंने क्यों यहां पर पुट की ट्रेड ली थी क्योंकि देखें हमें यह पता तो होता है कि हमें कॉल की तरफ जाना है यह तो हमें पता है कि मार्के call की तरफ जाएगा मगर market देखे कोई ऐसे नहीं जाएगा इस बात को आप समझें market ऐसे ऐसे करके जाएगा ठीक है तो अगर आप में ये चीज़ समझने की या इसे इसके लिए आपके पास रिस्क है इतना capital है आपके पास या इतना आपका रिस्क अपटाइट है तब ही तो आप इस पर टिक पाएंगे ना तो यह काफी जादा जिनके पास capital है या जो अपना आरार काफी जादा अच्छा manage कर सकते हैं उनके लिए है कि वो इस put की trade मतलब इस put की rally को भी जहल सकें इसलिए हम अपने जो different concepts हैं उनके बल पर trade करते हैं कि हम मतलब 2 लगा देंगे trade 3 लगा देंगे मगर यह नहीं है कि मैं मतलब यहां से call लगा दूँ क्योंकि मुझे पता है call की तरफ trade जाएगी और य यह वाला loss जहल सकूं यह वाली बात हो जाती है अलग-अलग scenario है हरकेसी की trading करने का तो मैंने यहां पर put की trade क्यों लगाई थी वो मैं आपको बताती हूं देखें अभी जो यह आपको call की rally दिखाई दे रही है यह trade मैंने अपने group में दे रखी है बैंक निफ्टी में दे र forwarded message from premium market mirrors और यह rally मैंने यहां पर दी है ओके यहां पर target बताया है candle आपको यहां पर दिखाई दे रही है यह जो candle दिखाई दे रही है just a second मैं इसे open करके दिखाते हूं यह देखिए यह जो rejection candle दिख रही है इस candle पर दिया है देखिए आप इस चीज को समझे छोटा सा वह दे रही हूं आपको यहां से देखिए बहुत buyer बैठ रहा है और यहां पर देखिए market में बहुत seller बैठ रहा है मगर market ने इनके बीच में यह जो trapping करिए न यह इस पर हर कोई नहीं बैठ पाता बहुत दिक्कत होती है बहुत sell करते हैं और जब market में sell में rally जानी होती है न तो ऐसे में retailer हिम्मत हार जाता है तो अगर market ने यह sell छोड़े हैं तो ऐसे में क्या होगा देखिए हमने यह बताया था या तो इस candle के sell यह इस candle के sell लेगा यह जो rejection candle है और वह भी maru boozoo से लेगा ऐसे ही नहीं लेगा कि कोई विक्वाली candle जो है इस तरीके से जैसे यह इस तरीके से नहीं लेगा ओके तो देखे इसे इसने maru boozoo से काटा है तो call की तरफ rally गई है यह चीज़ है देखे निफ्टी में मैंने यहाँ पर trade क्यों ली थी क्योंकि एक तो मुझे market में देखे buyer बैठता वा दिख रहा था यह देखे buyer बैठ रहा है और उसके बाद क्या दिख रहा है देखे market ने TV दिखाई दे रही थी जिससे मुझे थोड़ी सी confidence आता है conviction आती है ट्रेड लेने की और यही चीज़ मुझे निफ्टी में जादा क्लियर हो रही थी बैंग निफ्टी में मुझे आज इतनी clarity नहीं मिल रही थी बैंग निफ्टी में क्या हो रहा था देखे बैंग पता तो चल रहा था है मार्केट तो इस वज़े से यह मार्केट आया भी थोड़ा सा मगर यह मुझे वह conviction नहीं दे रहा था कि मुझे पुट की ट्रेड ले लिने चीज़िए इस वज़े से निफ्टी में ट्रेट करीए निफ्टी मुमेंट भी अच्छी दिखा रहा था तो मैंने इसलिए यहां पर ट्रेड ली इसका रीजन और कोई नहीं था एक तो बस यही था कि मुझे यह दिखाई दे रहा था कि माया मार्केट जो है बाहर बिठा रहा है और मार्केट को कॉल में तो जाना चाहिए क्योंकि ऐसे लूपर है नीचे तो मार्केट के पास कि देखे अगर यह चीज भी कट जाती है ना मार्कु۔ अगर यह चीज भी कट जाती है अच्छे मार्कुथ उससे कट रही है तो ऑवविसलि अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो क्या करेगा मार्केट इसके असल लेने आएग़ा इसके असल कहा होंगी ज़रा से और 10 पॉ करता है किस तरीके से वो कर रहा है यहां पर एक डबलू के साथ मार्केट रिकावर कर रहा है प्रॉपर निफ्टी में नहीं कर रहा है इस तरीके से निफ्टी में यहां पर थोड़ा डबलू बनाके रिकावर कर रहा है यह वाली बात है फिर मार्केट ने अब जैसे से डाउन जाएगा तो उन लोगों ने यहां पर पुट की ट्रेड लगाई होगी मगर बात क्या है कि एसल नहीं है नीचे इस वज़े से अब मार्केट को कहां जाना चाहिए दबलू बनने लग रहा है पहले तू आप यहीं देखें कि यहीं डबलू बनने लग रहा है थोड़ा सा ठीक है इसमें आपका एसल भी छोटा होगा फिर आप यह देखें अगर आप हमारी थरीके से घर चे लग यहां पर काड रही है यह तो क्या पर क्या mamat nifty में जाने लग और इतने जितने konsolidate हो रहा था इसने Nifty को भी यहां से छू दिया Nifty को भी यहां पे टच कर दिया अब यह बस इसके उपर है कि हम इतने आगे का देखे ज़ज नहीं कर सकते हैं अब यह इसके उपर है कि आगे market क्या price action करता है यह बात इसके उपर है तो मैंने आज जल्दी थोड़ा सा वीडियो बना दिया है कि ट्रेट किस तरीके से ली गई तो आशा यह आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और प्रेडिक्शन वीडियो में शाम को जल्दी से लाने की कोशिश खरूंगी और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो क्रिप्या इसके लिए आपको कुछी नहीं करना अलेस अंजल अब स्टॉक किसी में एक लिंक के थुरू डिमेंट खुलवाएं हमसे संपर्ख करें और हमारे टेलिग्राम चैनल को चेक आउट करें उसका लि दालेती हूँ थैंक यू वेरी मच एक लाइक और कमेंट जरूर दीजेगा